राधे राधे सब्स्ट्राइक धीजिए फुनीता कुकर चानल को वे लाइक अंद भाईए कान अजी की वीडियो की नुटबे पिशिट भाईए राधे राधे सुनीता निटिंग में आपका बहुत बहुत स्वागत है यह देखिए हमने छे से साथ तक काना जी का जो नंबर होता है उनको यह अराम सी बूट आ जाएगा तो यह हमने अपनी ड्रेस के साथ का बनाए इसे हमने देखिए इस तरह के से फोल्ड कर रखा है और इस तरह के साथ से अगर उपर टक पहनाना है तो आईसे भी आप पहना सकते है तो देखिए कितना सुन्दर लग रहा है और इसकी शेप देखिए कितनी प्यारी आई यह है मैं वैसे गर्मी हो रही है लेकिन मैं आपको जल्ड़ी से पने काना जी के एक पैर में डाल के फिर दूसरा बूर्ट मैं आपके साथ शेयर करती हूँ तो देखे ये मेरे काना जी का पैर है और ये देखे मैं आपको फटा फट पहना कर जल्दी से निकाल दूँगी क्योंकि गर्मी है सिरफ आपको ये न लगे कि भई ये देखे इस तरीके से ये देखे आ गया उपर से काना जी का हमारे काना जी का पैर है काफी मोटा है और ये देखे इस तरीके से मेरे कुल कितनी अच्छी से देखे काना जी ने पहन लिया है और कितनी प्यारी सी शेप आई इसको फोल्ड करना चाहिए टो फोल्ड कर सकते हैं तो मुझे उमीद है अच्छा लएग तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो चलिए इस भूट को कैसे बनाना है उसके लिए मैं आपको बताती ओ और यह देखिए हम इस तरीके से फोल्ड कर रहे हैं जिसे इसकी शेप बहुत प्यारी हारी है इसको आप इस तरीके से लंबा भी कर सकते हैं तो ये 6-7 नंबर काना जी के लिए मतलब कि हमारा बूट बनके तियार हुआ अगर आपको इससे चोटा बनाना है तो आप या तो इससे बारी कून लेकर इसी साइज में जैसे मैं लग से शीरू कर सकते भूट ज्यादा चोटा बनाएंगे तो नहीं बनेगा उसके लिए मैंने चोटे बूट का अलग से जीरो नंबर एक नंबर का डाला हुआ है तो आप महां से देख सकते हां तो चलिए इस बूट को बनाते हैं तो इसके लिए हमने बेबी उन लिया है और 10 नमबर का क्रोशा लिया है और इसे हमें सुई से सिलेंगे क्रोशे के भी हम पूरा से क्रोशे से सिल सकतें लेकिन अच्छे नहीं आगी इसलिए सुई चाहिए हमें और उन कातने के लिए कटर तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम 12 चेन बना लेंगे इस तरीके से देखे एक चेन हो गई दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा और यह बारा बारा चेन का हमारा बूर्ड बनेगा इस तरीके सापको देख लेना है गुलाई और एक चेन हम एस्ट्रा बनाएंगे और यह जो बारा स्ट्रीच हमने बनाए हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोश लेंगे तो इससे एक जो बनाए उस अगली चेन में से इस तरीके से यह देखे सिंगल क्रोश लेंगे एक दो तीन चार पांच छे अगर आप मोटा क्रोश ले लेंगे तो आपका लूज बनेगा तो दस नमबर या ग्यारा नमबर से आपको बनाना है यह मैं दस से बना रही हूं तो इस तरीके से हम यहां तक हर चेन में से बारा स्टीच बनाएंगे यह लास्ट में अगर 11, और यह लास्ट ओले चेन 12 स्टीच तो यह हमने फिर्स्ट डोव बनाके तियार कर लीए इस तरीके से सिंगल क्रोश ज़िया से अब यहां पर एक चेन बनाएंगे और यहीं से वापस हो जाएंगे यह देखें जो फिर्स्ट चेन है यहां से फिर से हम हर चेन में से एक एक बार फिर से बारा स्टिच यानि की चार हो हमें इसी तरीके से बना कर तियार करनी है दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस एक ग्यारा और यह लास्ट में यहाँ पर बिल्कुल लास्ट वाले चेन यह देखें जो हम लेते हैं एक बारा फिर से एक चेन और इसी तरीके से फिर से बारा से दो रोब बन गई है दो और बना लेते हैं चार रोब बना कर हमने तियार करनी है तो देखे चार रोब बन के तियार हो गई यह हमारी बूट की उपर वाली चार रोब बनानी है जिसमें हमें बूट को शेप देनी है और फिर नीचे की एक बनाएंगे तो पांच रोब हमारी टोटल और बनेगी, 9 रो में हमने यह मितलब की बूट बनके त्यार किया, तो चली चार रो जब हमारी बन जाएगी, हाँ पर एक चेन लेएंगे, और यहां से वापस हो जाएंगे, तो यह हमारी 12 स्टिच है, 3 यहां पर 3 यहां पर सिंपल बनाएंगे, बीज में 6 बची, उनको हम स्टि यह तीसरी, तो तीन बार हमने सिंगल क्रोश्य ले लिया, अब यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे स्टिच है, और यह देखिए, एक, दो, तीन, यह लास्ट में बची, तो बीच की 6 स्टिच हमने से हर चेन में से हमने, दो दो भार सिंगल क्रोश्य लेना है, एक हो गई, यह दूसरी चेन में से दो बार, तीसरी चेन में से दो बार सिंगल क्रोश्य लेना है, और यह सेम उसी में से, तीन हो गई, चोथी चेन में से, एक बार सिंगल क्रोश्य लेना है, एक बार और सिंगल क्रोश्य लेना है, चार हो गई, फिर अगली चेन में से, ए सिंगलकृृष या एक बार और पांच बार वो गया हमारा अभी छती चेन हमसे हम दो बार और ले ले लें तो 6 से बारे स्टिच होगी एक बार और ये दो बार तो छे से यहां पर बीच में 12 स्टिच होगी अब तीन last की है जैसे हमने शुरू किया था ऐसी एक दो और लास्ट में तीन तो शुरू में और आखरी में तीन तीन बार एक एक ही तीन बार जो स्टिच लिए सोरी वो एक एक बार लिए यहां पर बीच की छे को हमने डबल कर दिया बारा हो गई यहां पर एक चेन लेंगे अब हमने हर चेन में से एक एक बार जो है सिंगल करोश्या लेना है तहीं कोई स्टिच नहीं बढ़ानी है तो यह ऐसे हम ले लेंगे हर चेन में से एक एक बार यह देखिए सिंगल क्रोशिया तो देखिए हर चेन में से हमने एक एक बार सिंगल क्रोशिया तो यह टोटल हमारी 12 स्टिच थी 6 और हो गई तो यह हमारी 18 हो गई है सब्सक्राइए अब यह दिकेजुरम यह दोस्टीच हो गई है इसलम में बढ़ाया थे ररे नहीं बढ़ाया अब फिर से यहांपर हमरें प्र हम स्टीच पिर से बढ़ाएंगे इसलम तो अब आप यह पड़ i too यहांपर चेज लेंगे तो यह एक चेन ले लिए यहां से वापस हो जाएंगे पहले चेन में से एक तो छे स्टिच में से एक एक बार सिंगल कुरोशे एक दो तीन चार पांच और यह चे तो पहले तीन लिया था अब चे ले लिए बीच की चे स्टिच पहले की तरह डबल करेंगे और यहां पाँ चे लेंगे क्योंकि हमारे चे बढ़ गई है अब यह देखिए इसी तरह के से हर चेन में से दो दो बार ले लेंगे चे स्टिच एक और एक बार ले लिए हमने दो ले लिए एक में से फिर अगली चेन में से भी दो स्टिच लेंगे सिंगल करोशे की एक और यह दो दो चेन में से ले लिए हमने तीसरी बार लेंगे दो स्टिच एक बार ले लिया फिर से दूसरी बार अब चोथी चेन में से भी दो बार एक और ये दो पाच्वी चेन में से भी दो बार सिंगल क्रोश्या है एक और फिर से उसी में से दो अब छटी चेन में से भी हम दो बार सिंगल क्रोश्या लेंगे एक और ये दो फिर से बीच में से छे से बारा हो गई अब यहां की छे हर एक में से एक एक बार ले लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, और यह लाश्ट में छे एक चेन लेंगे, अब हमें नहीं बढ़ाना, एक ही हमारी बस लाइन बनेगी तो टोटल नोर हो गई, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ अब हमने बनाई, और एक नो, चीक है, तो इस्टिच बढ़ाने के बाद, हर एक में से एक, एक बार सिंगल करोशा लेके, हम इस रो को भी बना कर तियार कर लेते हैं, तो देखे, हमने यहाँ पर फिर से अपना सिंगल करोशा हर एक चेन में से ले लिया है, तो टोटल यह भी हमारी आठ तियार हुई है, देखे, चार तो हमने 12 स्टिच की बनाई, फिर हमने 5 वी रो पे स्टिच बढ़ाई, छटी पे नहीं बढ़ाई, ऐसी हमने बना लिया, फिर हमने 7 वी पर बीच में से स्टिच बढ़ाई है, 6 यहाँ पर लेके, 6 यहाँ पर लेके, और फिर हमने 8 वी पर स्टिच नहीं बढ़ाई, अभी 9 व तो यह रो बना लेते हैं उसके बाद सिलाई करते हैं तो देखिए हमने इस तरीके से लिए धागा छोड़कर थोड़ा सा में चाहिए ज्यादा नहीं चाहिए ऐसे कट करके इस लास्ट वाली इस टेची जो हमारी रहागी थी इसके अंदर से निकाल देना है अब यह चाहिए तो आप इसको क्रोशे से भी इस तरीके से सिल सकते हैं लेकिन हम सुई धागे से सिलेंगे तो ज्यादा अच्छी फिनिशिंग आएगी तो यहां से पहले सिलेंगे इस तरीके से यह देखिए ऐसे सिलेंगे और इसको बाद में सिलेंगे ठीक है तो यह देखिए हम ऐसे से यह सी तो देखें यहां से में सिल लिया अब हमें नीचे का यह देखिए बूट का नीचे वाला हिस्सा हमने सिलना है तो यह देखिए इस तरह के से आप देख लीजे पास पास में आपको यह चैन जो हमने इसे हर chain में से हमने दोनों तरक्की ऐसे सिलना है तो इसको हमने 6 स्टिच लेने हैं दो या आप आधी बूट को सिल लिजी तीन एक chain का यहां से एक chain यहां से चार पांच और ये छे मतलब कि हमने एक तरह से आधा बूट सिल लेना है बिल्कुल हम बड़े बच्चे की तरह बना रहे हैं अपने काना जी का यह मेरे बड़े शम्भू जी का है उनकी अभी गरम ड्रेसिज नहीं है तो आपको अच्छी ड्रेसिज देखने को मिलेगी यह देखिए आदा हमने सिल लिया अब हमने क्या करना है हाँ पर एक एक चेन म ना जी है देखिए आगर आपको छोटे बोट में समझनी आई तो मैंने बड़े बोट में भी ऐसे बना रख एए से हमने चारों तरफसे ऐसे ले लेना है तो जहां से अमने सिल यह आ गए और इसको पकड़ के खीचेंगे तो इस सारे खट्टे हो जाएंग्यांगे देखि यह देखे गुलाई आ जाएगी तो थोड़ा सा छे नंबर से उपर हम बनाते हैं तो बहुत प्यारे प्यारे बूट कानाजी के बन जाएंगे यानि की 5-6 जितना हम छोटा बनाते हैं उसमें थोड़ी सी हमें दिक्पत होती है बनाए हमने वो भी है यहां तक कि मैंने अपने आप इसको इस तरीके से पलट लेंगे हम क्रोशी की हेल्प से इसको हमने पलटा क्योंकि छोटी आइटम है यह देखिए यह हमारा इस तरीके से बूट बन गया है और आप चाहित जैसे मैंने ऐसे फोल्ड करके रखा हुआ था अपना बूट यह देखिए कि इतना प्यारा बूट बना हमारा अगर आपको मेरे शम्भू बड़े काना जी की बूट अच्छे लगे है तो प्लीज इसलिए वीडियो को लाइक तो करना ही है और रादे रादे जरूर लिखेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब केजिगा और पहले की तरह ही प्यार देते रही है जिस